हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Dirac equation for free particle. तो चलिए शुरू करते हैं। इससे प्रीवियस लेक्चर में हम क्लेन गॉर्डन इक्वेशन को डिराइव कर चुके थे, जिसकी वैल्यू थी del square psi minus one by c square d square psi by d t square equals to m naught square c square by h cross square psi. इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद जो हमें एनर्जी का रिलेशन मिला था वो हमारे पास था अंडर रूट के अंदर p square c square plus m naught square c to the power four. ये जो एम नॉट है ये वही वाला एम है, आप कंफ्यूज मत होना, बट मैंने सिंप्लिसिटी के लिए टाइप करने में दिक्कत होती है इसलिए मैंने इस एम नॉट को एम ही कर दिया है। क्लेन गॉर्डन इक्वेशन इस नेगेटिव एनर्जी को एक्सप्लेन करने में फेल हो गई, तो डिराक ने इस एनर्जी को एक्सप्लेन करने के लिए माना कि जो ब्रैकेट में जो क्वांटिटी लिखी हुई है ये क्वांटिटी किसी दूसरी क्वांटिटी का स्क्वायर होनी चाहिए, तो उसने इसको जो c square p square plus m square c to the power four है इसको एक क्वांटिटी के स्क्वायर के टर्म में एक्सप्रेस कर दिया। ये quantity c alpha dot p plus beta m c square की होल स्क्वायर, जहां आप ये जो अल्फा एंड बीटा देख रहे हैं ये अल्फा बीटा कॉन्स्टेंट्स हैं जिनको आगे हम डिटरमाइन अभी करेंगे। और यहाँ पर जो पी आप देख रहे हैं ये पी मोमेंटम है और सी स्पीड ऑफ लाइट है और एम जो है मास है। यहाँ पर जो अल्फा हम यूज कर रहे हैं इस अल्फा के जो कंपोनेंट्स होंगे वो alpha x, alpha y, alpha z होंगे और अल्फा भी एक वेक्टर है जिसको हम alpha x i cap plus alpha y j cap plus alpha z k के फॉर्म में एक्सप्रेस कर सकते हैं। सिमिलर जो मोमेंटम है, मोमेंटम भी हमारा वेक्टर क्वांटिटी होती है, मोमेंटम को हम p x i cap plus p y j cap plus p z k cap के टर्म में एक्सप्लेन कर सकते हैं। और अगर हम यहाँ पर अल्फा डॉट पी का डॉट प्रोडक्ट निकालें तो आप जानते ही हैं कि एक्स एक्स वाले कंपोनेंट मल्टीप्लाई हो जाएंगे, वाई वाई वाले कंपोनेंट मल्टीप्लाई हो जाएंगे, जेड जेड वाले कंपोनेंट मल्टीप्लाई हो जाएंगे, तो आपको अल्फा डॉट पी मिलेगा alpha x p x plus alpha y p y plus alpha z p z. अब यहाँ पे एक मेन प्रॉब्लम आई कि एनर्जी के बाहर की पॉजिटिव वैल्यू ली जाए कि एनर्जी के बाहर की नेगेटिव वैल्यू ली जाए, तो उसके लिए डिराक ने बोला आप पॉजिटिव और नेगेटिव कोई भी वैल्यू ले सकते हो, क्योंकि उसने जो एज्यूम किया करा ही इस तरह से है कि पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यू रखने पर इक्वेशन में कोई फर्क नहीं पड़ता, जिसको हम आगे और एक्सप्लेन अभी करेंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पे इसकी पॉजिटिव वैल्यू ही लेके चलेंगे सिंप्लिसिटी के लिए। तो हम इक्वेशन वन को लिख सकते हैं। देखो ई था और अंडर रूट के अंदर था p square c square plus m square c की पावर फोर, इसकी जगह हमने इसका स्क्वायर रख दिया। स्क्वायर जब इसको हम उठा के यहाँ रखेंगे तो रूट से स्क्वायर कट जाएगा और जब रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो हमें एनर्जी इक्वल्स टू मिलेगा c alpha dot p plus beta m c square, जिसको यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो एनर्जी की वैल्यू आ गई, इस रूट के अंदर आपने इसको रखा, स्क्वायर रूट कैंसिल हो गया, तो c alpha dot p plus beta m c square की वैल्यू निकल के आ गई। अब इस इक्वेशन को हम ऑपरेटर फॉर्म में लिखेंगे तो एनर्जी की जगह पर एनर्जी ऑपरेटर रिप्लेस कर दिया, मोमेंटम की जगह पर मोमेंटम ऑपरेटर रिप्लेस कर दिया, और हम जानते हैं जो एनर्जी ऑपरेटर होता है उसकी वैल्यू होती है E cap equals to iota square d by d t, और जो मोमेंटम ऑपरेटर उसकी वैल्यू होती है माइनस का आयोटा स्क्वायर डेल। तो एनर्जी ऑपरेटर की जगह पर रख देना है माइनस का h cross del by del t, और आपको इस पी की जगह पर रख देना है माइनस का आयोटा एच क्रॉस डेल, और बाकी इक्वेशन के पार्ट्स को अपने एज इट इज यहाँ पर। अब यहां से आप इस आयोटा एच क्रॉस को बाहर कॉमन ले लेंगे। जैसे आप आयोटा एच क्रॉस को बाहर कॉमन लेंगे तो सी तो ऑलरेडी यहां बाहर था और आपका अल्फा जो है वो डेल के साथ डॉट हो जाएगा, और बाकी इक्वेशन को आपने एज इट इज नोट किया हुआ है। अब जो हमको इक्वेशन मिल गई, इस इक्वेशन में हम वेव फंक्शन साई को ऑपरेट कर देंगे, तो यहाँ पे भी वेव फंक्शन साई आ जाएगा।
यहाँ पे भी वेव फंक्शन psi आ जाएगा और यहाँ पे भी वेव फंक्शन psi आ जाएगा। इसी इक्वेशन को हम बोलते हैं Dirac equation for free particle. इस इक्वेशन को हम थोड़ा और एक्सपेंड करके लिख सकते हैं, क्योंकि हम जो जानते हैं जो अल्फा है उसकी value alpha x i cap, alpha y j cap, alpha z k cap है। और डेल ऑपरेटर की जो वैल्यू होती है वो होती है del by del x i cap, del by del y j cap and del by del z k cap होती है। तो अगर हम दोनों को मल्टीप्लाई कर ले तो आप जानते हो कि एक्स एक्स कंपोनेंट मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो alpha x dot del by del x मिलेगा, alpha y dot del by del y मिलेगा। तो इस वैल्यू को अगर यहाँ हम पुट कर दें, यानी कि हम अल्फा डॉट डेल की वैल्यू पुट करें, तो अल्फा डॉट डेल की जब हमको वैल्यू मिलेगी, मिलेगी alpha x dot del by del x, alpha y dot del by del y, alpha z dot del by del z. और साथ ही साथ जो हमारा वेव फंक्शन है वो पोजीशन एंड टाइम का फंक्शन होता है, तो इसलिए वेव फंक्शन की जगह पे हमने psi आर टी रख दिया, ऐसे यहाँ पे वेव फंक्शन की जगह पे psi आर टी रख दिया, ऐसे यहाँ पे वेव फंक्शन की जगह psi आर टी रख दिया। तो इसी इक्वेशन को बोलते हैं Dirac equation for free particle. अगर आपका आंसर शॉर्ट में आएगा तो आप इतना ही लिख देंगे, लेकिन अगर आपका लॉन्ग आंसर आएगा जो कि हमेशा आता है तो आपको यहाँ पर अल्फा बीटा की वैल्यू भी डिटरमाइन करनी पड़ेगी। अल्फा एंड बीटा की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम उसी इक्वेशन का यूज करेंगे जो डिराक ने स्टार्टिंग में एज्यूम किया था। इस फॉर्मूले को हम थोड़ा सा मॉडिफाई करेंगे। मॉडिफाई करने के लिए हम यहाँ से सी बाहर कॉमन ले लेंगे, तो जब सी बाहर कॉमन आएगा तो सी स्क्वायर बन के आएगा, तो यहाँ से एक सी कम हो जाएगा। अब इस सी स्क्वायर से सी स्क्वायर कट जाएगा और एक यहाँ पर सी की पावर टू कट जाएगी। तो जो नेक्स्ट एक्सप्रेशन बनेगा आपका वो बनेगा, यहाँ सिर्फ पी स्क्वायर बचेगा, एम स्क्वायर सी स्क्वायर बचेगा, यहाँ पर सी हट चुका है, अल्फा डॉट पी बचेगा और बीटा एम सी बचेगा। तो सिंपली हमने दोनों साइड, अ, सी स्क्वायर को टर्मिनेट कर दिया। अब हम जानते हैं कि जब मोमेंटम स्क्वायर होता है उसको लिखते हैं P x square plus P y square plus P z square. तो उस मोमेंटम स्क्वायर की वैल्यू यहाँ रख दे तो हमें मिल जाएगा P x square plus P y square plus P z square plus m square c square. और अल्फा डॉट पी की वैल्यू हमने स्टार्टिंग में निकाली थी, जो क्या होती है alpha x dot P x alpha y dot P y plus alpha z dot P z, और बाकी बीटा एम सी को हमने ऐसे ही लिखा हुआ है। अब ये स्क्वायर वाला पार्ट इसी को हमें सॉल्व करना है। इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको दो बार लिख लेंगे। दो बार लिखने का मतलब है एक बार ये लिखा हुआ है, फिर दोबारा इसको हमने और लिख दिया। अब हमारा काम क्या है, इसके हर एक टर्म को आपस में मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई करने का कुछ कॉमन लेना है, कॉमन लेने के बाद हमें सॉल्व करना है, तो आपको ये एक्सप्रेशन मिल जाएगा। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूंगा कि आप इसको याद ही कर लें, क्योंकि याद करना बहुत आसान है और आपके एग्जाम में बहुत ही टाइम बचा देगा आपका। तो याद करना कैसा आसान है कि जब, जब हम इन दोनों टर्म्स को मल्टीप्लाई करेंगे आपस में, पहले टर्म में मिलेगा हमको alpha x square P x square, second term में मिलेगा alpha y square P y square, next term मिलेगा alpha z square P z square. याद करना बहुत आसान है। नेक्स्ट वाले पार्ट में आपको बाहर से पी एक्स और पी वाई मिलेगा, उसके नेक्स्ट वाले में बाहर से मिलेगा पी वाई और पी जेड, उसके नेक्स्ट वाले में बाहर से मिलेगा पी जेड और पी एक्स। इनके अंदर वाले याद करने बड़ा आसान है। देखो जिसमें से P x P y common होगा उसके अंदर क्या आएगा, एक्स वाई वाई एक्स, यानी कि alpha x alpha y alpha y alpha x. जो बाहर से पी वाई पी जेड आएगा उसके अंदर से क्या आएगा, वाई और जेड, यानी कि alpha y alpha z alpha z alpha y. और जो बाहर से कॉमन हमने जेड और एक्स निकाला हुआ तो उसके अंदर क्या आएगा, alpha z alpha x alpha x alpha z, और फिर उसके बाद आपको M C P X, M C P Y, M C P Z common निकालना है। तो एम सी पी एक्स जब कॉमन आएगा तो अंदर क्या आएगा, alpha x beta plus beta alpha x, और जब आपका पी वाई जिसमें कॉमन होगा उसमें क्या आएगा, alpha y beta plus beta alpha y, और जिसमें पी जेड कॉमन आएगा उसमें क्या आएगा, alpha z beta plus beta dot alpha z, और लास्ट में beta square m square c square. तो उसको याद करना बहुत आसान है, क्योंकि जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे, सॉल्व करेंगे तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड रिजल्ट मिल जाएगा। हो सकता है कभी आप उसको गलत भी कर दे और कॉमन में ही आए ना, तो उसको आप याद कर लेंगे तो आपको ज़्यादा बेटर रहेगा। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि याद कर लो। अब हमें करना क्या, सिंपली हमें एलएचएस पार्ट में और आरएचएस पार्ट में कोफिशिएंट्स को कंपेयर करना है। तो आपको यहाँ देखें तो यहाँ पे आपको पीएक्स का स्क्वायर मिल रहा है और यहाँ पे आपको पीएक्स का स्क्वायर मिल रहा है। पीएक्स स्क्वायर के यहाँ पे अल्फा एक्स का स्क्वायर है, यहाँ पे वन लिखा हुआ है, इसका मतलब जो अल्फा एक्स स्क्वायर इसकी वैल्यू हमें मिल जाएगी वन मिल जाएगी। सिमिलर वे में पी वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को जब हम कंपेयर करेंगे तो यहाँ पे वन है, यहाँ पर है अल्फा वाई स्क्वायर, तो अल्फा वाई स्क्वायर भी वन मिल जाएगा और सिमिलरली हमको अल्फा जेड का स्क्वायर भी यहाँ पर हमको वन मिलेगा। इसके बाद हम पी एक्स पी वाई के कोफिशिएंट को अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पर तो P x P Y present ही नहीं है, इसका मतलब पी एक्स पी वाई का जो कोफिशिएंट है इक्वल्स टू जीरो रहेगा, तो हमें मिल जाएगा alpha x alpha y plus alpha y alpha x equals to zero. Similar way में पी वाई पी जेड का जो कोफिशिएंट है यहाँ तो वो है ही नहीं, तो उसका कोफिशिएंट को जीरो कर देंगे, alpha y dot alpha z plus alpha z dot alpha y equals to zero. Similar way में इस कोफिशिएंट की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी, इस कोफिशिएंट की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी एंड इस कोफिशिएंट की वैल्यू भी जीरो आ जाएगी एंड इस कोफिशिएंट की वैल्यू भी जीरो है, क्योंकि ये पार्ट यहाँ प्रेजेंट है ही नहीं। लेकिन हाँ एम स्क्वायर सी स्क्वायर जरूर प्रेजेंट है, तो एम स्क्वायर सी स्क्वायर को जब हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे तो फिर से हमको मिल जाएगा बीटा स्क्वायर की वैल्यू मिल जाएगी वन मिल जाएगी। तो कोफिशिएंट्स को कंपेयर करने का जो वैल्यूज मिली तो यहाँ पे लिख दी गई है, जिसमें हमको alpha x square alpha y square alpha z square beta square इन सब की वैल्यू वन मिल गई और हमको ये कुछ टर्म्स मिले हुए हैं। अगर हम इस रिलेशन को ध्यान से देखें तो हमें यहाँ से मिल रहा है alpha x dot alpha y equals to minus का alpha y dot alpha x. अगर हमें a dot b equals to b dot a मिलता है तो उसको बोलते हैं कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, और अगर हमें a dot b equals to minus का बी डॉट ए मिलता है तो उसको बोलते हैं एंटी कम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। इसका मतलब जो अल्फा एक्स और अल्फा वाई है वो एंटी कम्यूट है। सिमिलर वे में हम यहां से निकालेंगे तो यहां से हमें मिलेगा alpha y alpha z equals to minus का अल्फा जेड अल्फा वाई, यानी कि अल्फा वाई अल्फा जेड भी एंटी कम्यूट कर रहे हैं। और सिमिलर वे में अल्फा जेड और अल्फा एक्स भी एंटी कम्यूट कर रहे हैं, और साथ ही साथ बीटा जो है वो अल्फा एक्स के साथ भी एंटी कम्यूट कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलेगा alpha x dot beta equals to minus beta dot alpha x. तो ये सारे के सारे आपस में एंटी कम्यूट कर रहे हैं। और दूसरी बात, इनका जो स्क्वायर हम कर रहे हैं, अल्फा का स्क्वायर वन, अल्फा वाई का स्क्वायर वन, अल्फा जेड का स्क्वायर वन और बीटा का स्क्वायर भी आपको वन मिल रहा है। तो ये तभी पॉसिबल है, किसी नंबर का स्क्वायर वन नहीं होता, नंबर का स्क्वायर वन तभी पॉसिबल है जब वो खुद से वन हो, नहीं तो उसका कुछ ना कुछ फाइनाइट स्क्वायर जरूर होगा वन के सिवा।
लेकिन यहाँ पे स्क्वायर आ रहा है, इसका मतलब ये एक मैट्रिसेस है और हम जानते हैं कि मैट्रिसेस का प्रोडक्ट भी कम्यूट भी करता है, एंटी कम्यूट भी करता है। लेकिन हमने पॉलीस्पिन मैट्रिसेस पढ़ी हुई है और पॉलीस्पिन मैट्रिसेस क्या होती है, हमेशा एंटी कम्यूट ही होती है और उनका जो स्क्वायर होता है वही वन आता है। तो ये इंडिकेट कर रहा है कि जो अल्फा बीटा यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं ये अल्फा बीटा नंबर्स नहीं है, ये क्या है, पॉलीस्पिन मैट्रिसेस से बने हुए मैट्रिसेस हैं जिनको हम डिराक मैट्रिसेस कहते हैं। और आने वाले लेक्चर में हम डिराक मैट्रिसेस को ड्राइव करेंगे, हम देखेंगे कैसे हम पॉलीस्पिन मैट्रिसेस से डिराक मैट्रिसेस को ड्राइव करते हैं। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि anti commute and square is unity, इनका एंटी, ये सब एंटी कम्यूट कर रहे हैं आपस में और उनका स्क्वायर हमें यूनिटी मिल रहा है, इसका मतलब ये मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करते हैं और इन मैट्रिसेस को हम बोलते हैं डिराक मैट्रिक्स बोलते हैं, जो कि पॉलीस्पिन मैट्रिक्स से ही मिलकर बनती है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। I hope आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए और बेल आइकन दबा दीजिए अगर आप ऐसे ही लेक्चर को भविष्य में और देखना चाहते हैं।